नमस्काल मैं निखत बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है आज बेशक जो को भारती भूजन में इतना मैतु नहीं दिया जाता लेकिन राजा माराजाओ के दौर में जो के मोटे अनाज को राजा माना जाता था कई पोशक तत्व से भरपूर जो की लोग प्रेता बेशक गेहूं बाजरे जैसे अनाज से कम रही हो लेकिन स्वास्त के लिहाज से गाओं और छोटे शहरों में इसका सेवन आज भी किया जाता है जो में विटामिन सी, ठाइमिन जैसे पोशक तत्व पाए जाते हैं जो की पत्तियां, जो के बीच दोनों ही कई बिमारियों से राहत दिलाने में मदद करते हैं हाला की ज्यादतर लोग जो को आटे के तोर पर ही खाना पसंद करते हैं तो चलिए आज जानते हैं जो के आटे का सेवन करने के क्या है फाइदे वजन घटाने में मददकार गेहू या अन्य किसी अनाज की रोटी के मुकाबले जो के आटे की रोटी में कैलरी बहुत ही कम होती है जो लोग वजन घटाना चाहते हैं उन्हें जो के आटे की रोटी खाने की सला दी जाती है digestive system को बनाता है strong जो में phosphorus acid, salicylic acid और lactic acid पाया जाता है जिन लोगों को पेट संबंदी समस्या होती है उन्हें गेहू की बज़ाए जो के आटे की रोटी खाने की सला दी जाती है bad cholesterol ये बात तो हर कोई जानता है कि शरी में bad cholesterol बढ़ने का मतलब है दिल से संबंदी बिमारियों का जोखिम बढ़ना bad cholesterol को गटाने के लिए जो के आटे की रोटी को सर्वत्तम माना जाता है nervous system को करता है शांत जो के आटे की रोटी में vitamin, mineral बहुत मातरा में पाये जाते हैं इसके साथ ही ये magazine का भी अच्छा source माना जाता है अगर आप प्रति दिन जो के आटे का सेवन करते हैं तो इससे nervous system को शांत रखने और शरीर को हमेशा energetic बनाए रखने में मदद करता है immunity को boost करने में मदद करता है क्रोना काल में immunity की एहमेद हम सब ने जान ली जो के आटे में मौझूद vitamin C, immunity को strong करने में बहुत मदद कार होता है इसके अलावा ये तनाव के स्थर को भी कम करने में मदद करता है अगर आप pregnant हैं या किसी तरह की दवा का सेवन कर रहे हैं तो जो के आटे को डेली डाइट में शामिल करने से पहले डॉक्टर की सला जरूर लें फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल से जुड़े रहने के लिए उसको सब्सक्राइब करना मत भूलेगा